नमस्कार दोस्तों, हमारे YouTube channel crazy India पर आपका हार्दिक स्वागत है। आज मैं आपके लिए एक महत्वपूर्ण टॉपिक लेकर आया हूं, आपको स्वस्थ बनाने के विषय में, आपको बहुत सारी बीमारियों से बचाने के विषय में। जानिए धनतेरस पर क्या खरीदे और क्या ना खरीदे। दोस्तों, सबसे पहले मैं आपको बताना चाहूंगा कि अगर आपने हमारे YouTube channel को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज सब्सक्राइब कर लीजिए। सब्सक्राइबर बटन के साथ जो बेल आइकॉन है आप उसके ऊपर क्लिक करना ना भूलें, क्योंकि इससे आपको हमारी सभी आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आती रहेगी, जिसे देखकर आप अपने लिए फायदा उठा सकते हैं। तो आइए दोस्तों, अब बात करते हैं अपने टॉपिक की। हिन्दू समाज में धनतेरस सुख समृद्धि, यश और वैभव का पर्व माना जाता है। इस दिन धन के देवता कुबेर और आयुर्वेद के देव धन्वंतरि की पूजा का बड़ा महत्व है। हिन्दू पंचांग के अनुसार कार्तिक मास की त्रयोदशी तिथि को मनाए जाने वाले इस महापर्व के बारे में स्कन्द पुराण में लिखा है कि इसी दिन देवताओं के वैद्य धन्वंतरि अमृत कलश सहित सागर मंथन से प्रकट हुए थे, जिस कारण इस दिन धनतेरस के साथ साथ धन्वंतरि जयंती भी मनाई जाती है। इस दिन लक्ष्मी गणेश जी की मिट्टी या चांदी या सोने की प्रतिमाएं या उनके चित्र तथा बर्तन खरीद लें और उनका उपयोग भी इसी दिन से आरंभ कर दें। सायकाल मुख्य द्वार पर आटे की चौमुखी दीपक बनाकर चावल या गेहूं की ढेरी पर रखें। साथ में जल, रोली, गुड़, फूल नैवेद्य रखें। इसे आज से 5 दिन हर शाम जलाएं। यह पर्व दिवाली के आगमन की सूचना देता है। आइए दोस्तों, अब जानते हैं धनतेरस पर आप क्या खरीदें। दीपावली से पहले धनतेरस पर घर में कुछ खास चीजें लाने से धन की प्राप्ति होती है। तो आइए जानते हैं उनके बारे में। गणेश लक्ष्मी की मूर्ति। गणेश लक्ष्मी की मूर्ति अवश्य खरीदें। गणेश लक्ष्मी की मूर्तियों को धनतेरस के दिन घर लाने से घर में धन संपत्ति का आगमन होता है और पूरे साल भर में धन और अन्न की कमी नहीं होती। धातु का सामान जैसे सोना चांदी, इस दिन सोना चांदी खरीदने से व्यक्ति के भाग्य में इजाफा होता है। धातु से बने बर्तन और गहने खरीदने के लिए धनतेरस का दिन सर्वश्रेष्ठ है। इस दिन धातु का सामान घर में लाने से घर में सदैव लक्ष्मी बनी रहती है। श्रीयंत्र। श्रीयंत्र घर लाने से लक्ष्मी घर की ओर आकर्षित होती है, इसलिए धनतेरस के दिन श्रीयंत्र घर लाएं और दीपावली की साय को इसे लक्ष्मी पूजन स्थल पर रखकर इसकी पूजा करें। पूजा के बाद इस श्री यंत्र को केसरिया कपड़े में बांधकर तिजोरी या धन स्थान पर रख दें। इससे सदा वहां बरकत बनी रहेगी। झाड़ू। झाड़ू को लक्ष्मी का प्रतीक माना जाता है। दीपावली के मौके पर नई झाड़ू को घर में लाएं। इससे नकारात्मक शक्तियां घर से बाहर जाएंगी और साफ सुथरे घर में लक्ष्मी का आगमन होगा। कौड़ी। कहा जाता है कि कौड़ी को घर में रखने से उस घर में कभी भी धन का अभाव नहीं होता। इसलिए धनतेरस के दिन कौड़ी खरीद कर घर लाएं और लक्ष्मी पूजा के समय भी इसे शामिल करें। पूजन के बाद इन कौड़ियों को लाल कपड़े में बांधकर तिजोरी या धन वाले स्थान पर रख दें, वहां कभी धन की कमी नहीं होगी। शंख। शंख सुख समृद्धि और शांति का प्रतीक होता है। इस दिन घर को शंख लाएं और इसे दीपावली पूजन के समय बजाएं। इससे घर में लक्ष्मी का आगमन होगा और घर के अनिष्ट टल जाएंगे। नमक। दीपावली के मौके पर नमक का पैकेट भी घर लेकर आएं और इसे दीपावली के दिन इस्तेमाल भी करें। कहते हैं कि नमक खरीद कर लाने से साल भर धन का अभाव नहीं होता और सुख समृद्धि घर में ही टिकी रहती है। दीपावली के दिन इसी नमक के पानी का पोछा घर में लगाने से हमेशा के लिए दरिद्रता दूर हो जाती है। धनिया। धनिया धन का प्रतीक है, इसलिए इसे धनतेरस के दिन साबुत धनिया खरीद कर लाएं और दीपावली के दिन लक्ष्मी पूजा के समय इसकी भी पूजा करें। दीपावली पूजन के बाद घर के आंगन या गमलों में इसे बुरक दें। यह धनदायक है। धनतेरस के दिन घर में गूंजा लाएं, क्योंकि इससे धन प्राप्ति के द्वार खुल जाते हैं। गूंजा के बीज धनतेरस के दिन लाकर घर में रख दें और लक्ष्मी पूजन के समय इन्हें भी पूजा में रखें। अब जानते हैं दोस्तों कि धनतेरस पर आप क्या ना खरीदें। शीशा। शीशे का संबंध भी राहु से है, इसकी खरीदारी से बचें। अगर शीशा खरीदें तो ध्यान रखें वह पारदर्शी अथवा धुंधला नहीं होना चाहिए। एल्युमिनियम के बर्तन। एल्युमिनियम के बर्तन न खरीदें। यह ऐसा धातु है जिस पर राहु का आधिपत्य होता है। लगभग सभी शुभ ग्रह इससे प्रभावित होते हैं। इस कारण एल्युमिनियम का प्रयोग पूजा पाठ और ज्योतिष की दृष्टि से नहीं किया जाता। एल्युमिनियम का प्रयोग वास्तुशास्त्र, स्वास्थ्य और ज्योतिष की दृष्टि से अत्यधिक हानिकारक माना जाता है। नुकीला सामान जैसे चाकू, कैंची, छुरी और लोहे के बर्तन भी इस दिन नहीं खरीदने चाहिए। तो दोस्तों, यह थी हमारी वीडियो। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगे या इससे आपको कुछ जानकारी प्राप्त हो तो प्लीज आप हमारी वीडियो को लाइक व शेयर करना ना भूलें। इसके साथ साथ आप हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, क्योंकि इस चैनल पर आपके लिए हम जबरदस्त टिप्स लेकर आते हैं जिससे कि आप अपने जीवन को सुखमय बना सकते हैं और सुखमय जीवन जी सकते हैं। धन्यवाद दोस्तों।